बड़ी खबर आपको दे दें जो कि दिल्ली से आ रही है। दिल्ली के LG के आदेश पर aam aadmi party के प्रवक्ता jasmin shah और aam aadmi party के सांसद एनडी गुप्ता के बेटे नवीन गुप्ता को डिस्कॉम से हटा दिया गया है। इन दोनों पर अनिल अंबानी की कंपनी के डिस्कॉम्स में शामिल प्राइवेट प्रतिनिधियों के साथ मिलकर उन लोगों को आठ हजार करोड़ रुपए तक का फायदा पहुंचाने का आरोप है। इन दोनों को हटाने के बाद अब वित्त सचिव, विद्युत सचिव और दिल्ली ट्रांसको के एमडी ही डिस्कॉम्स में प्रतिनिधित्व करेंगे। आपको जानकारी दे दें कि डिस्कॉम्स में दिल्ली सरकार की उनचास फीसदी हिस्सेदारी है और शीला दीक्षित के समय से ही केवल वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ही इसमें शामिल किए जाते थे। aam aadmi party सरकार पर आरोप है कि नियमों की अनदेखी करते हुए पार्टी प्रवक्ता और सांसद के बेटे को इसमें शामिल किया गया। तो दिल्ली में फिर से LG और केजरीवाल में तकरार की स्थिति बन गई है। LG ने डिस्कॉम से दो प्रतिनिधियों को हटा दिया है। jasmin shah को हटाया गया है। aam aadmi party के jasmin shah जो कि डिस्कॉम से हटा दिए गए हैं, इस वक्त की ये बड़ी खबर। और साथ ही aam aadmi party के सांसद एनडी गुप्ता के बेटे नवीन गुप्ता को भी हटाया गया है। aam aadmi party पर यह आरोप है सरकार पर कि नियमों की अनदेखी हुई है यहां पर, और नियमों की अनदेखी करते हुए पार्टी प्रवक्ता और सांसद के बेटे को इसमें शामिल किया गया है। तो यहां पर देखिए एक बार फिर से LG और दिल्ली सरकार आमने सामने, जाहिर तौर पर यह तकरार आने वाले दिनों में बढ़ेगी। पहले ये पूरी खबर क्या है इसे समझने के लिए रुक कर लेते हैं। मेरे सहयोगी आशीष हमारे साथ जुड़ गए। आशीष,
देखिए शिरीन, डिस्कॉम्स का गठन हुआ था, आप सही जिक्र कर रही थी, शीला दीक्षित के जमाने में जब वो दिल्ली की मुख्यमंत्री थी। डिस्कॉम्स में आ, ये एक प्रक्रिया रही थी कि सरकारी अधिकारियों को ही नियुक्त किया जाता था गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स की तरह के तौर पर। मैं यहाँ बता दूं कि इसकी जरूरत इसलिए पड़ती थी या दिल्ली सरकार अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इसलिए रखती थी क्योंकि दिल्ली सरकार की इसमें उनचास फीसदी हिस्सेदारी है, लिहाजा सीनियर ऑफिशियल्स को रखा जाता था। और LG ने ये कार्रवाई की, उपराज्यपाल ने, इन आरोपों के तहत कि aam aadmi party सरकार ने अपने प्रवक्ता और अपने सांसद के बेटे को इसके बोर्ड पर नियुक्त कर दिया था, जो कि बिल्कुल इलीगल था। जो ऑर्डर्स जारी किए गए उसमें भी कहा गया है कि अवैध तरीके से किया गया था, लिहाजा इन दोनों को हटाया जाता है। और अब से ये दोबारा से प्रथा स्थापित कर दी गई है कि सीनियर गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स ही बोर्ड पर रिप्रेजेंट करेंगे दिल्ली सरकार को। साथ ही ये बड़ा आरोप लगाया गया है कि इन दोनों ने मिलकर के जो प्राइवेट रिप्रेजेंटेटिव्स डिस्कॉम्स में शामिल थे उनको तकरीबन आठ हजार करोड़ का फायदा पहुंचाया। इन बातों को ध्यान में रखते हुए LG ने ऑर्डर जारी किया और उसके बाद इन दोनों लोगों को इनके पद से हटा दिया गया।
तो आशीष बड़ी जानकारी दे रहे हैं। और आशीष, सीधे तौर पर यह पूरा मामला जो है वो आरोप लगा रहा है दिल्ली सरकार पर कि नियमों को अनदेखा गया किया गया और उसके बाद इन दोनों को प्रतिनिधित्व दिया गया। जाहिर है LG वर्सेस aam aadmi party सरकार आने वाले दिनों में हम देखेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल, जो तकरार हम पहले से देखते आ रहे हैं, मुझे लगता है कि दिन ब दिन वो लड़ाई और बढ़ती जा रही है और aam aadmi party की इस पर तीखी प्रतिक्रिया भी आ सकती है। संभव है कि aam aadmi party अपने डिफेंस में ये कहे कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, जैसा कि उनकी तरफ से आर्ग्यूमेंट रहा है।
हम्म
लेकिन मैं फिर से दोहरा दूं, जो ऑर्डर्स जारी किए गए हैं इन दोनों को हटाने के लिए, उसमें बाकायदा इस बात को इन एज मेनी वर्ड्स लिखा गया है कि नियुक्तियां इलीगल इलीगल पाई गई हैं, या अवैध तरीके से की गई थी, नियमों का उल्लंघन करके की गई थी। और इन दोनों पर इस बात का आरोप भी लगाया गया है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स को बोर्ड पर इन्होंने फायदा पहुंचाया, तकरीबन आठ हजार करोड़ का इन पर आ, उन प्राइवेट इंडिविजुअल्स को फायदा पहुंचाने का आरोप लगाया गया। इसके तहत LG ने इसका संज्ञान लेते हुए इनको हटाने के आदेश दिए थे, जिसके बाद इन दोनों को हटा दिया गया।
आशीष, क्या कोई प्रतिक्रिया अभी तक इस मामले पर aam aadmi party की तरफ से आई?
देखिए, अभी तक तो नहीं आई है, अभी तो कार्रवाई की जानकारी हमें आई है, LG की तरफ से बड़ी कार्रवाई की गई है। निश्चित तौर पर इस पर कंसिडर्ड ओपिनियन aam aadmi party की तरफ से उनकी प्रतिक्रिया के तौर पर हम देखेंगे, लेकिन फिलहाल कोई आ, aam aadmi party सरकार की तरफ से प्रतिक्रिया नहीं आई। लेकिन क्योंकि उन्होंने नियुक्ति की।
रोकती हूँ आशीष आपको, मैं जो सवाल आपसे कर रही थी ना वही अब, अब क्योंकि प्रतिक्रिया अब सामने आ गई। jasmin shah और नवीन गुप्ता को discoms के बोर्ड से हटाने का LG का आदेश अवैध और असंवैधानिक है। LG के पास ऐसे आदेश जारी करने का अधिकार नहीं है, केवल निर्वाचित सरकार के पास बिजली के विषय पर आदेश जारी करने की शक्तियां हैं। तो aam aadmi party का ये रिएक्शन, ये प्रतिक्रिया इस मामले पर LG के आदेश पर aam aadmi party की तरफ से कहा गया है कि लोगों को हटाया जाना असंवैधानिक है। वो सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि ये अधिकार सरकार के पास है। LG ने सुप्रीम कोर्ट के सभी आदेशों और संविधान का पूरी तरह मजाक उड़ाया है। खुलेआम कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश उन पर बाध्यकारी नहीं है। इस पर जानकारी देने के लिए सीधे दीपक रावत मेरे सहयोगी जुड़े हुए, उनका रुख कर लेती हूं। दीपक, ये आरोप और साथ ही आरोपों के साथ ही LG ने जिस तरीके से हटाया है दोनों प्रतिनिधियों को, jasmin shah, नवीन गुप्ता, एक बार फिर से यहां aam aadmi party निशाना साध रही है इसे लेकर LG पर।
जी देखिए, aam aadmi party ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का हवाला दिया है। जब सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा था कि शक्तियों के मामले को लेकर, तो उस दौरान साफ तौर पर aam aadmi party ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर और जमीन और कानून को छोड़कर तमाम जो शक्तियां हैं वो दिल्ली सरकार के पास हैं और दिल्ली सरकार उसी शक्तियों के तहत इस तरीके के अपॉइंटमेंट कर सकती है। उसी का हवाला देते हुए aam aadmi party ने स्टेटमेंट जारी किया है। सीधे तौर पर यह कहा है कि jasmin shah और एनडी गुप्ता के बेटे नवीन गुप्ता की जो जहां पर अपॉइंटमेंट की गई थी वो चुनी हुई सरकार के द्वारा की गई थी। उस अपॉइंटमेंट को LG खारिज नहीं कर सकते हैं और LG अपनी तरफ से कोई अपॉइंटमेंट भी नहीं कर सकते हैं। तो ये सीधे तौर पर aam aadmi party ये कह रही है कि LG ने असंवैधानिक तरीके से दोनों को ही डिस्कॉम से हटा दिया है।
मजबूरी है, हम क्या करें?
क्या मजबूरी है मेरी बताइए।
आपकी मजबूरी तो हमें सर है।
मैं अभी आपको बताती हूँ, मैं अभी आपको बताती हूँ कि मैंने।
क्यों नहीं ललितपुर की बच्ची के साथ? आइए बोलिए ललितपुर।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपनी फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।